आज के दौर में देश और दुनिया जल संकर से चूज रहा है लोगों को पानी तक खरीद कर पीना पर रहा है ऐसे वक्त में मध्य प्रदेश का ये गाउं जहां मवेशी पालक दूद को बेशते नहीं बलकि मुप्त में देते हैं ये सुनने और पढ़ने दोनों में ही अजीव सा लगता है मगर ये इस गाउं की हकीकत है इस गाउं में लोग घर में उत्पादित होने वाले दूद का अपने परिवार में उप्योग करते हैं और जरुरत से अधिक उत्पादित होने वाले दूद को जरुरत मंदों को मुप्त में देते हैं इस गाउं में कोई भी विक्ती दूद बेचने का काम नहीं करता गाउवालों के मुताबिक दश्को पुर्व इनके पुर्वजों ने ही गाउवालों से दूद और उससे नर्मित सामागरी को नहीं बेचने को अपील किया था तब से ही यहां दूद नहीं बेचा जाता है और दूद ना बेचना यहां की परंपरावन गई है यहां की धारना तो यह है कि यदि दूद का कारोबार करेंगे तो नुकसान होगा यहां के लोग दूद में मिलावट करके बेचने को पाप मानते हैं मध्य प्रदेश के इस गाउं के पुरवजों की कही बात यहां के लोगों के लिए पत्थर की लकीर बन गई है और तभी से इस गाउं में दूद मुप्त में मिल रहा है